2016 से पहले आप 1GB की डेटा के लिए कितना पैसा देते थे अहब दोर पे 300 रुपे दिये जाते थे 1GB मिलता था और वो भी 3G डेटा था 2016 के बाद की कहानी हम सबको बता लेकिन कुछ और चीज़े बताओ जैसे की 2022 का अगर मैं एक्जामपल लो जहां पर हाइस नंबर ओफ इंटरनेट यूजर होते है येस 900 मिलियन यूजर है अगर मैं वायर्ड और वायर्लेस दौरों कममेंड करू देखा जा तो पिछले कुछ साल में हमें 4G का बेनेफिट तो मिला ही था उसके बाद एक फाइबर ब्राड बेन्ड का भी बेनेफिट मिला यानि कहने का मतलब यह कि इंडिया में जो इंटरनेट इंफ्रास्रक्चर होता है वो पहले से जादा काफी बेटर हो गया है और इतना जादा आसान हो गया है कि इसे आप यहाँ पे यूज कर सकते हैं हाला कि मैं यह बिल्कुल ही कहूँगा कि बिल्कुल ही सस्ता है इंडिया से सस्ता भी इंटरनेट मिलता है लेकिन सब्सक्राइबर बेसिस के ममले में जी और नमबर वान आता है इहेटेल लेकर लेकर रहा है फाइबर ब्रॉडबेट को भी प्रवाइड करवाए है इंडिया का जो इंटरनेट आए जहापे हम पहले बॉट्टम 20 में आते थे वेल उसका अंसर है 5G का, दिको 5G के बारे में आप लोगो होगा कि जो 5G रहता है उसको इंडिया में आदे में तो टाइम लग गया था, globally जो पहला 5G हुआ था स्टार्ट वो गया था 2019 में, 2022 तक लग गया टाइम इंडिया में आने में, G.O. को लगा कि अपना खुद का standalone network लाना चाहिए और 5G में भी वैसे धवाका करना चाहिए जैसा 4G में किया था आहत के समय में इंडिया में आराओं 89% के आराओं जो यूजर है वो अभी भी 4G LTE ही यूज करते हैं 11% के रहा हूँ 5G उजर से लेकिन इसके बावजूद भी 5G का जो deployment हुआ इंडिया में वो जबर जस्त है चाहस तोर पे जितनी तीजी से टावर्स लगिया है जितनी तीजी से 5G का infrastructure फैला हुआ है जितनी तीजी से आपे 5G force हमाई लेबाले market के अंदर इसका यहाँ पर हमने impact तो यहाँ पर देखा है आप देखने वाली बात हो कि जब 5G यहाँ पर paid होगा free offer खता होगा उसके बाद यहाँ पर कहानी क्या रहती है क्योंकि 5G लग रहा है कि बहुत ही जल्दी आपको शायद paint देखने को मिल सकता है लेकिन definitely जो काम इंडिया के fiber network पे हुआ था प्लस इंडिया के जो internet के उपर हुआ था ना इन्होंने long term vision रखा था कि 4G भी प्रवाइट करेंगे 5G भी प्रवाइट करेंगे और आने वाले समय में सिर्फ जी भी प्रवाइट करेंगे इवन जियो का एक काफी कच्छा एंग्जांबल है जियो ने हाप पे जो oceans के नीचे जो fiber cable होती है उसके उपर भी काम कर रही है और एक जो cable का जो काम है 2024 तक यहाँ पर खतम हो जाएगा और इसके बाद 200Tbps की जो fiber link की जो line होती वो यहाँ पर create हो जाएगी ध्यानी की already existing जो connectivity नोने इंडिया के अंदर करी थी इंडिया के बाहर हम दूसरी जेशों को किस तरीके से जोड़े बाहर के इंटरेट से किस तरीके से connected रहे है वहाँ पर इसका काम किया गया तो यह भी काफी अच्छी चीज है जिससे जो fraud band रहता है जो back end रहता है उसे और जादे हाँ पर स्ट्रॉंग किया जा सके इसके साथ ही बात करें तो यार इंडिया के अंदर ऑल्रेडी सिक्स जी क्यू पर भी काम चल रहा है सिक्स जी अलाइन्स वगरा का भी formation वगरा हो रहा है जहां पर आर एंडी वगरा की जाए और यह देखा जाए ताकि जब इसके बाद जहां पर आपना फाइबर ले जा सकते थे वहां तक ले जा चुके इसके बाद जहां पर फाइबर जाही नहीं सकते हैं आप वहां तक कैसे पहुचा जाए इसलिए लोग अपने एयर फाइबर लेकर आए ताकि इसको और जाद पैन इंडिया पहुचाया जा सके और देखा जाए तो एयर फाइबर उनके लिए टूल है जहां पर लोग 5G को बॉनिटाइज कर सकते हैं और 5G टेकलोजी का यूज करके अच्छे स्पीड प्रॉइट करेंगे और यहां पर उड़े पता कि मोबाइल फोस्प्राइबर से इतना पैसा नहीं बना पाए लेकिन लॉंग टर्म में एयर फाइबर यूजर से और ज्यादा यहां पर पैसा बना सकते हैं यह कुछ ऐसी चीज़े जहापे जो एयर अच्छा कबाल यहां पर कर सकता है तो यार दोस्तों यह थी कुछ बाते इंडिया की इंटरनेट से अब हाला कि मैं यह नहीं बोलूगा कि आज भी हम पर्फेक्ट है देखा जातो अभी भी जो स्पीड से वह काफी इंकंसिस्टेंट रहती हैं हर जगे नेट्वर्क अभी रहते हो ना उस पर दीरे दीरे लगाम लगाओ और बीज में एक ऐसा स्वीट स्पॉट ला कि जो वैल्यू फॉर मनी वाला जो कंसेट रहते हैं वो दुबारा से जिंदार है लेकिन अब यह नहीं जाता कि पुराना जमाना वापास है जहां पर हम तीन सो रुपे के लिए बन जी भी दे रहे हैं वो चीज ना होके कुछ नहीं चीजे देखने को मिले तो एक बेटर चीज होगी बाइदावे आप लोगों का यहां पर एक्सपीरेंस कैसा है ना इंटरनेट की और इसकी स्पीड को लेके यह बात इंचे कमेंट जरूर बताईए वीडियो कर आप ल को गर बितक नहीं चीजे तो